धन तेरस की पावन कथा उत्री भारत में कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रियोच्छी तिथी के दिन धन तेरस का पर्व पूरी श्रत्था वो विश्वास के साथ मनाया जाता है। धन वंत्री के अलावा इस दिन देवी लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर की भी पूजा करने की मानता है। इस दिन को मनाने के पीछे धन वंत्री के जन्म लेने की कथा के अलावा दूसरी कहानी भी प्रचलित है। कहा जाता है कि एक समय भगवान विश्वास मृत्यू लोक में विचरन करने के लिए आ रहे थे। तब लक्ष्मी जी ने भी उनके साथ चलने का आगरहे किया। तब विश्वास जी ने कहा कि यदी मैं जो बात कहूं तुम अगर वैसा ही मानो तो फिर चलो तब लक्ष्मी जी उनकी बात मान गई और भगवान विश्वास के साथ भू मंडल पर आ गई। कुछ देर बात एक जगा पहर पहुँचकर भगवान विश्वास ने लक्ष्मी जी से कहा कि जब तक मैं न आऊं तुम यहां ठेरो मैं दक्षिन दिशा की ओर जा रहा हूं तुम उधर मत आना। विश्वी जी के जाने पर लक्ष्मी के मन में कौतूहल जागा कि आखिर दक्षिन दिशा में ऐसा क्या रहस्य है जो मुझे मना किया गया है और भगवान स्वेम चले गए। लक्ष्मी जी से रहा न गया और जैसे ही भगवान आगे बढ़े लक्ष्मी भी पीछे पीछे चल पड़ी। विश्नु जी आए और यहें देख लक्ष्मी जी पर नाराज होकर उन्हें शापते दिया कि मैंने तुमें इधर आने को मना किया था पर तुम न मानी और किसान की चोरी का अपराद कर बैठी। अब तुम इस अपराद के जुर्म में इस किसान की बारा वश्ट तक सेवा करो। ऐसा कहकर भगवान उन्हें छोड़कर शीर सागर चले गए। तब लक्षमी जी उस गरीब किसान के घर रहने लगी। एक दिन लक्षमी जी ने उस किसान की पत्नी से कहा किम्त तुम स्नान कर पहले मेरी बनाई गई इस देवी लक्षमी का पूजन करो फिर रसोई बनाना तब तुम जो मांगोगी मिलेगा। किसान की पत्ती ने ऐसा ही किया, पूजा के प्रभाव और लक्षमी की कृपा से, किसान का घर दूसरे ही दिन से अन्न, धन, रत्म, स्वर्ण आदी से भर गया, लक्षमी ने किसान को धन धाने से पून कर दिया, किसान के बारा वर्ष बड़े आनंद से कट गए, फिर बारा लक्षमी जी जाने के लिए तयार हुई, विश्नु जी लक्षमी जी को लेने आये, तो किसान ने उन्हें भेजने से इंकार कर दिया, तब भगवान ने किसान से कहा, कि इने कौन जाने देता है, यह तो चंचला है, कही नहीं ठैरती, इनको बड़े बड़े नहीं रोक सके इनको मेरा शाप था इसलिए बारा वर्ष से तुम्हारी सेवा कर रही थी। तुम्हारी बारा वर्ष सेवा का समय पूरा हो चुका है। किसान हट पुर्वक बोला कि नहीं मैं अब लक्ष्मी जी को नहीं जाने दूंगा तब लक्ष्मी जी ने कहा कि हे किसान तुम मुझे रोकना चाते हो तो जो मैं कहूं वैसा करो कल तेरस है को तुम कल घर को लीप पोत कर स्वच करना रात्री में घी का दीपक चला कर रखना और साइकाल मेरा पूजन करना और एक तांबे के कलश में रुपे भर कर मेरे लिए रखना मैं उस कलश में निवास करूंगी किन्तु पूजा के समय मैं तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी इस एक दिन की पूजा से वर्ष भर मैं तुम्हारे घर से नहीं चाऊंगी यह कह कर वह दीपकों के प्रकाश के साथ दसो दिशाओं में फैल गई अगले दिन किसान ने लक्षमी जी के कथन अनुसार पूजन किया उसका घर धन दाने से पूर्ण हो गया इसी वज़ा से हर वर्ष तेरस के दिन लक्षमी जी की पूजा होने लगी